कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो ऑर्नामेंटल प्लांट होते हैं, जो हमारे गार्डन के लिए बेहद खूबसूरत लगता है। हमारे इंडोर प्लांट, हमारे इंडोर गार्डन, हमारे आउटडोर गार्डन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो चलिए आज Wandering Jew से घर सजा लेते हैं। थोड़ी बहुत जो हमने कटिंग कर ली, क्योंकि इसे कटिंग करना, प्रून करना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो ये लेगिस बन जाता है। मिट्टी हमने तैयार कर ली, ऐसे ही बारिश का मौसम है, मिट्टी एकदम गीली हो गई है। गार्डन में रखा हुआ मिट्टी देखिए, बस मिट्टी है, गार्डन सॉइल है और सैंड है, जो रिवर सैंड होते हैं वही सैंड है। तो दोनों को हमने मिला दिया है और कुछ नहीं, खाद वगैरह कुछ देने की ज़रूरत नहीं, बस ऊपर से आप इसे प्रून करते जाइए और लगाते जाइए। बहुत ही इजीली ये ग्रो हो जाता है, देखने में बेहद खूबसूरत लगता है। आप इसे हैंगिंग बास्केट में भी रख सकते हैं, अपने बालकनी में, अपने टेरेस में, कहीं भी अपने रूम के भीतर अगर लगाते हैं तो बस ब्राइट लाइट के पास रखें और नज़रअंदाज कर दे, देखते ही देखते ये लेकिन घना बन जाता है। और हाँ, साथ में आपको प्रून करते रहना चाहिए। अगर इसे घना बनाना चाहते हैं तो ऊपर से आप डेली बेस में प्रून करते चाहिए। और एक बात है, आप नमी बरकरार रखें, लेकिन ऐसे भी नहीं नहीं जो पानी हम देते ही रहे डेली। अभी रेनी सीज़न है, बाहर ये रहता है तो इसमें पानी देने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अगर आप घर के अंदर रख रहे हैं तो पानी दे, बस मिट्टी देखिए नमी हो, बस मॉइस्चर बहुत पसंद करता है Wandering Jew. बस इसे इतना ही दे और कुछ नहीं देना चाहिए, बस प्रून करते रहिए। और इस कोचिया के चारों ओर मैंने Wandering Jew को किस तरह रखा हुआ है, देखिए छोटे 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 जितने भी मेरे वेस्ट पड़े हुए सामान रहते हैं, मैं उसमें <laughs> Wandering Jew की कटिंग लगाती रहती हूँ और देखते देखते ये घना बेहद खूबसूरत सा बन जाता है। देखिए इसमें रूट देखिए, रूट ऐसे ही ऐसे ही अपने ऐसे ही पनप जाते हैं। आप इसे कटिंग करके कहाँ भी कहीं भी लगाएं, इजीली ये ग्रो हो जाएंगे, आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती, नहीं होती है। और देखने में बहुत सुंदर लगता है। वेरीगेटेड ये जो पत्तियां हैं इसकी बेहद खूबसूरत लगता है, बेहद खूबसूरत। इसका कई तरह के इसकी टाइप्स में इसकी पत्तियां आती हैं Wandering Jew को। Wandering Jew की पत्तियाँ काफ़ी तरह के आती हैं। देखिए इस तरह से मैंने इसमें ग्रो कर दिया और इसे भी मैं कहीं रख दूंगी। और इस तरह से Wandering Jew को आप लगाइए, अपने गार्डन को खूबसूरत बनाइए। तो चलते हैं अगले वीडियो में फिर मिलती हूँ, अपना ख्याल रखें।